हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch 12 है और इस चैप्टर का नाम है RaurkelaSePatra। तो यहाँ पे स्पेशली राउरकेला के बारे में बतलाया गया है और राउरकेला अभी के समय में उड़ीसा में पड़ता है और एक बहुत बड़ा शहर है, इस्पात के लिए स्पेशली वो जाना जाता है। तो यहाँ भी इस चैप्टर में इस्पात से संबंधित बातें बतलाया गया है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। इस चैप्टर में एक दोस्त ने अपने एक मित्र को चिट्ठी लिखा है और इसी में इस चिट्ठी में बतलाया गया है इस्पात के बारे में। तो यहाँ सबसे पहले राउरकेला उस जगह का नाम लिखा जाता है जहाँ से चिट्ठी लिखा जाता है और दिनांक ये बतलाया गया है। प्रिय मित्र सचिन, तो अपने दोस्त को, उसका दोस्त जो है उसका नाम सचिन है, तो ये सचिन ने नहीं लिखा है, सचिन के पास लिखा गया है। यहाँ आकर इस्पात के बारे में इतनी अधिक बातें जानने को मिली है कि मैं पत्र लिखने का लोभ संवरण नहीं कर पा रहा हूँ। ये बातें मैं तुम्हें भी बताना चाहता हूँ। इस तरह की कोई जब नई बातें किसी बच्चे को पता चलता है, किसी स्टूडेंट को पता चलता है, तो अपने दोस्तों में वो शेयर करना चाहता है, उसे भी बतलाना चाहता है कि जिस प्रकार से उसे ये इंटरेस्टिंग लगा तो उसके दोस्त को भी इंटरेस्टिंग लगेगा, अच्छा लगेगा। इसीलिए ये पत्र लिख रहा है, इस बात की जानकारी उसको देना चाह रहा है। तुम यह बात तो भली प्रकार जानती ही हो कि इस युग में इस्पात का इतना अधिक महत्व है कि इसे इस्पात युग कहा जाने लगा है। सुई से लेकर भारी भारी गार्डर तक इस्पात से बनते हैं। आज के आर्थिक युग का ढांचा ही फौलाद या इस्पात पर टिका है। विकसित देशों में तो इसका अत्यधिक प्रयोग हो रहा है। इस्पात के बारे में यहाँ पे बतला रहा है। सबसे पहले आप इस्पात क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लें। तो लोहा जो होता है उस पर कुछ अनावश्यक चीज़ें जो उसमें अनावश्यक तत्व जो मिला रहता है उसको कुछ निकाल दिया जाता है और कुछ आवश्यक तत्व जो होता है उसमें ऐड कर दिया जाता है, मिला दिया जाता है। तो वैसी स्थिति में वो एक इस तरह का एक धातु बन जाता है जो उसमें ज़्यादा मजबूत हो जाता है और कम से कम जंग लगता है, स्टील जो बनाया जाता है, तो उसी को हम लोग इस्पात कहते हैं। आगे यहाँ पे जैसे भी बतला रहा है कि इस्पात हम लोग के जीवन में बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है और इसीलिए इस्पात युग, इस समय को इस्पात युग कहा जाने लगा। सुई से लेकर भारी भारी गार्डर तक, मतलब बड़ी बड़ी और भी जितने भी मशीन्स है, सामान है, उसमें इस्पात का उपयोग होता है। सुई बहुत छोटी है, वहाँ, वहाँ भी इस्पात का उपयोग हो रहा है। तो ये जो है हमारा देश का जो आर्थिक ढांचा है, जो इसका आर्थिक ढांचा आप समझ सकते हैं, इकोनॉमिकल स्थिति जो है, तो वो जो है फौलाद पे, इस्पात पे टिक गया है। विकसित देशों में इसका बहुत अधिक उपयोग हो रहा है, तो हमारे देश में भी बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है। ऑलमोस्ट सभी देशों में इस्पात का उपयोग बहुत हो रहा है। शायद तुम्हें यह जानकर आश्चर्य हो कि भारत में तो इसका प्रयोग प्राचीन काल से ही होता आया है। आज भी तुम कुतुब मीनार के पास खड़ी 1600 वर्ष पुरानी लोहे की लाट को देख सकते हो। उसमें ना तो जंग लगी है और ना उसकी चमक ही कम हुई है। तो इस्पात कितने समय से उपयोग हो रहा है इसके बारे में थोड़ा सा बतलाया हुआ है। तो यहाँ पे पूरी दुनिया में कितने समय से उपयोग हो रहा है इसके बारे में तो यहाँ नहीं बोला हुआ है, लेकिन पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा, बहुत पहले से ही उपयोग हो रहा है।
और हमारे इंडिया में भी बहुत पहले से सोलह सौ पुराना, सोलह सौ पुराने लोहे की लाट जो कुतुब मीनार के पास है और अशोक ने इसे बनवाया था। और सबसे ख़ास बात उसमें यह है कि इतने साल पुराना होने के बावजूद उसमें जंग नहीं लगा, उसमें जंग नहीं लगी है और उसकी चमक अभी तक उसी तरह बरकरार है। अभी हम किसी लोहा को अगर रख देते हैं तो उसमें क्या होता है, वो जंग लग जाएगा और वो जल्द ही समाप्त हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अब उसमें क्या टेक्निक यूज़ किया गया है कि वो, वो किसी भी स्थिति में बाहर में खड़ी है, पानी पड़ रहा है, हवा लग रहा है, लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, न जंग लग रहा है और न ही उसका चमक कम हो रहा है। तो कितनी बड़ी बात है, कितना बढ़िया टेक्निक उसमें यूज़ किया गया है। पहले हमारे देश में इस्पात के केवल तीन ही कारखाने थे। हमारे विशाल देश के लिए इनका उत्पादन बहुत कम था। उन्नीस सौ बासठ में द्वितीय पंचवर्षीय योजना की समाप्ति के समय यह अनुमान लगाया गया कि भारत को प्रतिवर्ष साठ लाख टन इस्पात की आवश्यकता होगी। अतः इस्पात के तीन नए कारखाने खोलने की योजना बनाई गई। तो जैसे जैसे हमारे देश में जनसंख्या का विस्तार हुआ, जैसे जैसे हमारा देश विकसित करने लगा, तो लोगों ने ये अनुमान लगाया कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्पात का उपयोग हो सकता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मांग हो सकता है। तो इसीलिए उस समय हमारे देश में तीन ही कारखाने थे, तो उससे देश की ज़रूरतों को पूरा नहीं किया जा सकता था। आने वाले आवश्यकता को समझते हुए और नए नए कारखाने बनाने की योजना बनाई गई। तो मैं जहाँ रहता हूँ यहाँ धनबाद में, तो यहाँ से बोकारो ज़्यादा दूर नहीं है, चालीस पैंतालीस किलोमीटर होगा। तो वहाँ पे भी बोकारो स्टील कारखाना लगा हुआ है, वो भी इस्पात का एक कारखाना है। तो यहाँ पे बोकारो के बारे में नहीं दिया हुआ है, लेकिन वो भी गिनती में आता है। ये पहले बुक लिखा गया होगा, इसीलिए उसके बारे में नहीं दिया हुआ है। इन तीन कारखानों के लिए जो तीन स्थान चुने गए हुए थे, राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुर। ये स्थान क्रमशः उड़ीसा, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल में है। तो जैसे कि मैंने पहले बतलाया था कि राउरकेला उड़ीसा में है, भिलाई जो है वो मध्य प्रदेश में है और दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है। इस्पात के इन तीनों कारखानों में तीन अरब रुपये लग गए। फिर हिंदुस्तान स्टील नामक संस्था बनाई गई। इसका मालिकाना अधिकार भारत सरकार के पास है। तो जितने भी कारखाने चल रहे हैं उसका मालिकाना अधिकार, मतलब उसका मालिक जो है भारत सरकार है। इन कारखानों को लगाने के लिए काफ़ी सारा पैसा लगाना पड़ा, जैसे यहाँ बतला रहा है तीन अरब। तो एक जो कारखाना है, एक कारखाना लगाने के लिए उसको एक अरब रुपया लग गया, मतलब सौ करोड़, और तीन कारखाने लगाने के लिए तीन अरब रुपया लगा, तीन सौ करोड़। कल मैंने यहाँ के प्लांट में जाकर देखा कि दैत्यों के इस विशाल परिवार पर मनुष्यों ने कब्जा कर रखा है। लोहे की बनी दैत्याकार मशीनें जिनकी शक्ति बिजली और आग है, व्यवहार और वाणी में कर्कश है, उनमें राक्षसों की सी शक्ति है, किंतु वे मानव जाति का कल्याण करती है। यहाँ पे दैत्य मतलब राक्षस होता है, तो बहुत बड़ा बड़ा मशीन लगा हुआ है, इसीलिए उसको दैत्याकार बोल रहा है, राक्षसों के जैसा।
लेकिन मनुष्य जो है उन पर कब्जा किए हुए है, मतलब मनुष्य बुद्धि से उनको अपने अधिकार में लिए हुए है, अपने अनुसार उसको चला रहा है। तो मशीनें हम लोग जिस प्रकार से चाहते हैं उस प्रकार से वो काम करता है। तो उनकी शक्ति क्या है? बिजली है और आग है। बिजली से ही सारी मशीनें चलती है। अगर बिजली कारखानों को न मिले तो वो ठप बैठ जाएंगे और ज़्यादा दिनों तक वो मशीनें बंद नहीं रह सकती। अगर ज़्यादा दिनों तक बंद रहा तो उसमें जंग लग जाएगा और जंग लग जाएगा फिर वो चलने नहीं लगेगा। वाणी में कर्कश मतलब उसकी आवाज़ जो है आपको सुनने में अच्छा नहीं लगेगा, वो ज़्यादा तेज़ आवाज़ करता है और वो एक नॉइज़ पोल्यूशन है, लेकिन उसका कोई उपाय नहीं है। वहाँ पे कारखाने में बहुत तरह की आवाज़ें इस तरह से होती रहती है। तो ये राक्षसों की शक्ति उसमें तो है, लेकिन वे सभी हम लोगों के कल्याण का कार्य कर रही है। आगे यहाँ पे बतलाया जा रहा है, एक और भट्टियों से पिघला हुआ लाल चमकता हुआ लोहा निकल रहा था तो दूसरी ओर विशालकाय मशीनें लोहे की चादरें, गार्डर आदि बना रही थी। सबसे पहले जो लोह अयस्क जिसमें पत्थर मिट्टी लगा हुआ रहता है तो उसको पिघलने के लिए दे दिया जाता है और पिघलने के बाद उसमें से जो गंदगी होती है वो बाहर निकाल लिया जाता है और प्योर जो लोहा होता है उसको अलग कर लिया जाता है। फिर मशीनों के द्वारा उसे मशीनों से उठा लिया जाता है और वहाँ से मशीनें उसको चादर के रूप में बनाते हैं या गार्डर के रूप में बनाते हैं। गार्डर जो होता है गोलाकार वो घुमा हुआ रहता है, इसीलिए गार्डर उसका नाम दिया गया है। पहले धमन भट्टी में लोह अयस्क अर्थात जमीन से निकला खनिज लोहा कोयले और चूना पत्थर के साथ झोंका जा रहा था। जैसे कि यहाँ पे उसको शुरुआत से बतलाया जा रहा है, धमन भट्टी जो आग का भट्टी होता है उसमें लोह अयस्क जिसमें मिट्टी लोहा मिट्टी पत्थर लगा रहता है उसको चूना पत्थर के साथ, जब कोई ऐसे प्रक्रिया होगा इसीलिए चूना पत्थर वहाँ पे उसके साथ कोई ऐसा काम करता होगा जिसको ज़रूरी है उसको मिलाया जा रहा होगा, तो चूना पत्थर के साथ उसको झोंका जा रहा था, मतलब उसमें डाला जा रहा था। कोयला जलकर भट्टी में इतनी गर्मी उत्पन्न करता है कि उसमें लोहा पिघल जाता है। तो अगर प्योर लोहा जो होता है वो इतनी बड़ी भट्टी बनाने के बाद उसमें इतना ज़्यादा तापमान होता है कि वो तुरंत पिघल जाता है। जो मेटल आग में नहीं पिघलता उसको कुछ केमिकल देकर पिघलाया जाता है, लेकिन लोहा उसमें डायरेक्टली पिघल जाता है। चूना पत्थर लोहे को साफ करता है। इस प्रकार तैयार किए गए लोहे में कार्बन की मात्रा अधिक होती है। चूना पत्थर इसीलिए उसमें डाला जाता है क्योंकि उसको लोहे को वो साफ करता है, लेकिन वो जो लोहा तैयार होता है उसमें कार्बन की मात्रा अधिक होती है। इस कार्बन को ऑक्सीजन की सहायता से अलग कर देते हैं। ऑक्सीजन से लोहा साफ करने की विधि केवल राउरकेला में ही अपनाई जाती है। तो वहाँ पे आपको बिना देखे पता नहीं चलेगा, हालांकि यहाँ पे लिख कर बतलाया गया है कि ऑक्सीजन के द्वारा, ऑक्सीजन की मदद से उसको कार्बन को, एक्स्ट्रा कार्बन जो होता है उसको अलग कर दिया जाता है।
और यह विधि जो है सिर्फ और सिर्फ राउरकेला में ही अपनाई जाती है, इसीलिए यहाँ पे राउरकेला की बातें बतलाई गई है। जो स्पेशल विधि अपनाई जाती है वहीं की बातें बतलाना भी ज़रूरी है। मेरी आंखों के सामने अभी भी वह दृश्य नाच रहा है जब मशीन लाल धकते हुए लोहे की बहुत बड़ी शिला को तेज़ी से बाहर धकेल रही थी और, और दूसरी मशीन अपने चपटे हाथों से उस शिला को दबाकर आधी मोटाई का बना रही थी। आगे चलकर यह मोटाई और घटती चली गई और चादर जितनी पतली बन गई। तो इस तरह से लोहे का चादर किस तरह से बना हुआ है उस तरह से बतला रहा है कि वो जो लाल धकता हुआ लोहा, तो उसका एक बहुत बड़ा टुकड़ा, बहुत बड़ी शिला बोल रहा है, इसका मतलब बहुत बड़ा टुकड़ा जो है एक मशीन दूसरे मशीन के पास धकेल देती है और दूसरे मशीन जो उसको उठा के उसकी मोटाई को आधा कर देती है। और इस तरह से एक मशीन से अगले मशीन, अगले मशीन से उसके अगले मशीन में चलते जाता है और लगातार उसकी मोटाई घटती जाती है, कम होती जाती है और अंततः वो एक चादर के रूप में बन जाती है। एक मशीन उस पर ठंडे पानी के छींटे मार रही थी और उससे अगली मशीन के तेज दांत उस चादर को काटकर एक विशेष नाप का बना रही थी। यह सब काम मिनटों में ही हो गया। तो इतना बड़ा लोहा जो है, इतनी बड़ी बड़ी मशीनें लगा हुआ है कि इतने बड़े लोहे को तुरंत वो जिस हिसाब से बनाना चाहता था, लोहे का चादर या गार्डर जैसा भी बनाना चाहता है, वो मिनटों में सारा काम कर रहा था। इसीलिए इतनी बड़ी बड़ी मशीनें वहाँ लगाई जाती है। चादरों से पाइप बनाने का काम तो और भी कौतुकपूर्ण प्रतीत हुआ। जैसे चाक पर कुम्हार कच्ची मिट्टी को अपनी उंगलियों से दबाकर मनचाही शकल के बर्तन बना देता है, वैसे ही यहाँ की मशीनें चादरों को दबाकर घुमाकर कुछ ही मिनटों में गोल पाइप की शक्ल का बना देती है। लोहे की कतरनों, छिलनों को एकत्रित करके दोबारा इस्तेमाल के लिए गोदाम में भेजा जा रहा था। ये लोग कुछ भी बर्बाद नहीं होने देते। अब यहाँ पे लोहे का चादर बनाने के लिए पहले बतलाया, अब चादरों से अगर पाइप बनाना हो तो उस तरह से पाइप भी बनाया जाता है। तो पाइप बनाने का जो प्रक्रिया होता है वो थोड़ा सा कौतुकपूर्ण मजाकिया टाइप के लग रहा था। तो यहाँ पे जैसे कि हम लोग कुम्हार को चाक चलाते हुए देखे होंगे, शायद जिनके गांव में होंगे उन लोग देखे होंगे, वो किस तरह से घड़ा बनाता है, दिया बनाता है, छोटे-छोटे चुक्का जो होता है उसको बनाता है और मिट्टी के कई जो बर्तन होते हैं उसको भी बनाता है। तो उसको जब आप देखेंगे तो बहुत ही आपको देखने में आनंद आएगा। मैंने देखा है, हमारे गांव में इस तरह के लोग हैं, तो उसको देखने में जिस तरह से आनंद आता है उसी तरह से वैसी मशीनें लगाई गई हैं वहाँ पे कारखानों में। और वो जो पाइप होता है वो चादर, लोहे का चादर जो होता है उसको लिया जाता है और उसको भी इस तरह से गोल गोल घूमते हुए उसको घुमाकर दबाकर थोड़ा ही देर में उसको पाइप बना दिया जाता है। और उसमें जो एक्स्ट्रा इस्पात बच जाता है उसको छील कर हटा दिया जाता है, उसको पूर्णतः प्लेन किया जाता है, चिकना किया जाता है। और जो कतरन बच जाते हैं उसको फिर से जमा करके और फिर गोदाम में भेज दिया जाता है ताकि कुछ भी बर्बाद ना हो सके। मैंने यहाँ हज़ारों आदमियों के काम को सेकेंडों में करने वाली बड़ी-बड़ी क्रेनें देखी जो तेज़ी के साथ आवाज़ करती हुई दौड़ती है और लोहे की बड़ी-बड़ी चीज़ों को चुंबक के द्वारा उठा लेती है।
इन सबको देखकर मन में ख्याल आता है कि यहाँ मनुष्य इन मशीनों के सामने चींटियों के समान छोटे से दिखाई पड़ते हैं। लेकिन यह भी सही है कि एक छोटे से केबिन में बैठा आदमी ही छोटे-छोटे बटनों के सहारे इन दैत्याकार मशीनों पर अपना नियंत्रण रखता है। मनुष्य अपनी चतुरता से उन्हें अपनी सेवा के लिए विवश कर देता है। शेष अगले पत्र में तुम्हारा मुकेश, तुम्हारा प्रिय मित्र मुकेश। तो ये मुकेश के द्वारा पत्र लिखा गया है। अंतिम यहाँ पार्ट जो है इसमें बतलाया है कि इतनी बड़ी-बड़ी मशीनें हैं कि वहाँ पे मनुष्य जो है चींटियों के भांति लगते हैं, चींटियों जैसे छोटे-छोटे दिखाई देते हैं। वो जो व्यक्ति एक केबिन में बैठा रहता है वो बटन सिर्फ दबा के कितने सारी बड़ी-बड़ी क्रेनें जो होती है उसको चलाता है। उसमें बड़े-बड़े चुंबक लगे हुए रहते हैं और उसका इस्पात का बड़ा-बड़ा जो टुकड़ा होता है उसको चुंबक के द्वारा उठाकर यहाँ से वहाँ तुरंत ले जाया जाता है। ये सारी चीज़ें जो है देखकर उसको काफ़ी आनंद आया, इसीलिए इस पत्र को उसने लिखा है। मनुष्य अपने बुद्धि से, अपने विवेक से इतने बड़े-बड़े मशीनों को बनाया है और इसको अपने नियंत्रण में रखा है और अपनी सेवा करने के लिए इसको विवश किया हुआ है। बाकी सारी बातें अगले पत्र में लिखा जाएगा और फिर यहाँ पे अपना नाम लिखकर यह पत्र समाप्त हुआ है और इसी के साथ यह चैप्टर भी समाप्त हो गया है। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ रहता है। यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, ज़्यादा वर्ड्स इसका नहीं दिया हुआ है, इसको आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो है इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चंस दिया हुआ है यहाँ पे, और इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री आशय स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। भाषा अध्ययन, यहाँ पे कुछ ग्रामर से, व्याकरण से क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे इसको भरने के लिए कहा गया है, तो एक लाइन पहले से भरा हुआ है, वो किस तरह से भरना है उसके हिसाब से, वो लाइन जो भरा हुआ है उसके हिसाब से इसको भरना है। और नेक्स्ट जो है प्रत्यय और उपसर्ग और प्रत्यय लगभग लगभग सभी चैप्टर पे दिया हुआ दिख रहा है। यहाँ इन शब्दों के उपसर्ग प्रत्यय अलग करके लिखो, ये वर्ड्स दिया हुआ है। और यहाँ नीचे में जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है टैक्स और हाथ, सरकार जनता पर कर लगाती है, मैंने प्रसाद के लिए अपने कर बढ़ाए, तो दोनों का जो मीनिंग है कर से लिया गया है। कर मतलब टैक्स होता है और कर मतलब हाथ भी होता है। इस तरह के सेंटेंस यहाँ पे लिखने के लिए कहा गया है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे देता हूँ। यह है चैप्टर ट्वेल्व का क्वेश्चन आंसर। यह पत्र कहाँ से, किसने, किसको लिखा है? यह पत्र मुकेश ने राउरकेला से अपने मित्र सचिन को लिखा है। आधुनिक युग को इस्पात का युग क्यों कहा जाता है? आधुनिक युग में इस्पात का इतना अधिक महत्व है कि इसे इस्पात युग कहा जाने लगा है। सुई से लेकर भारी भारी गार्डर तक इस्पात से बनते हैं। आज के आर्थिक युग का ढांचा इस्पात पर ही टिका है। हमारे देश में इस्पात के कारखाने कहाँ कहाँ हैं? हमारे देश में इस्पात के कारखाने राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुर में हैं। यह स्थान क्रमशः उड़ीसा, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल में है। लेखक ने इस्पात बनाने वाली मशीनों की तुलना दैत्यों से क्यों की है? लेखक ने इस्पात बनाने वाली मशीनों की तुलना निम्नलिखित कारणों से दैत्यों से की है। लोहे की बनी ये मशीनें दैत्याकार हैं, इनकी शक्ति बिजली और आग है।
व्यवहार और वाणी से ये कर्कश हैं, इनमें राक्षसों सी शक्ति है। राउरकेला में किस विधि से इस्पात बनाया जाता है? इस्पात बनाने के लिए सबसे पहले लौह अयस्क को कोयले और चूना पत्थर के साथ धमन भट्टी में झोंक दिया जाता है। भट्टी में लोहा पिघल जाता है, चूना पत्थर लोहे को साफ करता है, लोहे में कार्बन की मात्रा अधिक रह जाती है, इसे ऑक्सीजन की मदद से अलग किया जाता है। यह विधि सिर्फ राउरकेला में अपनाया जाता है। लोहे की चादरें किस प्रकार बनाई जाती है? लाल दहकते हुए लोहे की बहुत बड़ी शिला को एक मशीन तेजी से दूसरी मशीन की ओर धकेल देती है और दूसरी मशीन उसे आधी मोटाई बना देती है। आगे चलकर यह मोटाई घटती जाती है और लोहे की चादर बन जाती है। चादरों से पाइपें किस प्रकार बनती है? चादरों से पाइप बनाने का काम कुम्हार के चाक की तरह होता है, जिससे वह कच्ची मिट्टी के बर्तन बनाता है। बड़ी-बड़ी मशीनें चादरों को दबाकर घुमाकर कुछ ही मिनटों में गोल पाइप बना देती है। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पे आगे ये जो सेंटेंस दिए हुए हैं इसको डिटेल करने के लिए कहा गया है। आज के आर्थिक युग का ढांचा फौलाद या इस्पात पर टिका है। इस कथन का तात्पर्य यह है कि आज का युग इस्पात पर निर्भर है, इसलिए इसे इस्पात युग कहा जाने लगा है। हमारे देश की आर्थिक स्थिति इस्पात से ही संतुलित बना रहता है। इस्पात हमारे दैनिक जीवन का आवश्यक अंग बन गया है। सुई से जहाज तक इस्पात से बने हैं। उनमें राक्षसों की सी शक्ति है, किंतु वे मानव जाति का कल्याण करती है। यहाँ पर बड़ी-बड़ी मशीनों की तुलना राक्षसों से की गई है। राक्षस प्राचीन युग में होते थे, उनके शरीर विशालकाय और उनमें अपार शक्ति होती थी। उस समय वे मानवों को हानि पहुंचाते थे, किंतु आज के ये दैत्याकार और शक्तिशाली मशीनें मानव का कल्याण कर रही हैं। मनुष्य अपनी चतुरता से दैत्याकार मशीनों को अपनी सेवा के लिए विवश कर देता है। मनुष्य की सबसे बड़ी ताकत है उसकी बुद्धि, जिसके द्वारा वह शक्तिशाली विशालकाय मशीनों को अपने कब्जे में किया है। इन मशीनों के सामने मनुष्य चींटियों की भांति है, फिर भी मनुष्य इसे अपने लिए कार्य करने को विवश कर देता है। क्वेश्चन नंबर फोर में भाषा अध्ययन व्याकरण के कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं और इसका यहाँ पे डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। जैसे कि वन नंबर का क में एग्जाम्पल्स दिया हुआ था, तो ख नंबर से उसको भरने के लिए दिया गया है। प्रश्न पत्र तीन घंटे में समाप्त कर दिया गया, इस तरह से तीन सेंटेंस वहाँ भरने के लिए दिया गया है। और ख नंबर में इसके प्रत्यय या उपसर्ग बतलाने के लिए कहा गया है, जैसे कि आर्थिक में एक प्रत्यय लगा हुआ है, समाप्ति में ई प्रत्यय लगा हुआ है। इस तरह से सभी वर्ड का प्रत्यय या उपसर्ग जो लगा हुआ है उसको यहाँ पे लिख दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे एक शब्द दिया गया है जिसके दो मीनिंग बतलाते हुए उसको सेंटेंस में बदलना है। तो जैसे कल हो गया तो एक इसका अर्थ होता है आने वाला कल, मेरा मित्र कल आने वाला है। कल का अर्थ होता है मशीन, बिजली ना होने के कारण कल कारखाने बंद हैं। जग, जग का अर्थ होता है एक प्रकार का बर्तन है, जग में पानी भरो, जग मतलब संसार होता है, ईश्वर ने जग को बनाया। भाग, भाग मतलब भाग जाना होता है। पुलिस को देखकर चोर भाग गए।
और भाग मतलब हिस्सा भी होता है। तो इसका सेंटेंस, इस ज़मीन के कई भाग हो गए। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों के लिए यह वीडियो हेल्पफुल रहता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।